एनिमल्स मेच्ट वितर रॉंग एनिमी पार्ट वन नमबर वन टाइगर एन अनकॉंडा दोस्तो टाइगर दुनिया का सबसे खतरनाक शिकारी होता है जिसकी खासियत उसके मजबूट जबडे और पंजे होते हैं जिससे ये जानवर किसी को भी फाड़ देता है वहीं ग्रीन अनकॉंडा दुनिया का सबसे लंबा साप है जो 35 फीट लंबा हो सकता है ऐसे तो इन जानवरों की बीच ऐसा बहुत कम देखा जाता है मगर लेकिन दोस्तो एक वीडियो है जिसमें ग्रीन अनकॉंडा और टाइगर की बीच में जवरजस्त मुकाबला देखने को मिला है जिसमें अनकॉंडा ने टाइगर को जकड़ना शुरू किया तो इस तरह से खुद को छुडाने के लिए बेगी बिल्ली की तरफ भाग निकला हाला कि बहुत देर तक इनके बीच में लड़ाई चलती रही आखिरकार टाइगर की ही हार हुई जंगल की राजा को आपने हमेशा ही जंगल पे राज करते हुए देखा होगा लगिन बोलते हैं ना सबको समय एक जसा नहीं होता ऐसा ही शेर कभी दिन खराब था इसने जंगली भैंसे को अकेले देख उस पे हमला कर दिया अभी पास खड़े भैंसे के साधियों ने शेर की तरफ तौड लगा दी और देखते ही देखते शेर ने भैंसे को दोपट के लगा दी जिसमें शेर को दुम दबा के भागने पे मजबूर कर दिया इन दो भैंसों ने अब दोस्तो इस clip को देखकर आप ये मत समझ लेना कि भैंसा सबसे ताकरवर जानवर है दोस्तो साप चील का पसंदिदा भोजन होता है इसे चील आसानी से अपने शिकार बना लेता है लेकिन इस नजारे को देख आप भी चौंक जाएंगे चील जैसे ही साप पे हमला करती है साप उसके पंजे से लिपड़ जाता है और साप धीरे धीरे उसे अपने शरी से जकड़ लेता है और साप चील पे हमला कर देता है जैसे ही साप अपने जहर चील के उपर छोड़ता है चील उही पे धेर हो जाती है 2.HIPPO VS RINO दोनों जानवर का शरीर थोड़ा बहुत सेम दिखता है हिपो काफी गुस्ते वाला जानवर होता है और RINO काफी भाड़ी भरकम शरीर वाला होता है इनसे सेर भी जल्दी नहीं भिरते हैं नाई जानवर हमला करते हैं लेकिन हिप्पो का नेचर थोड़ा अलग होता है एक बार राइनो का ज़न घास चर रहा था तभी वहाँ पे हिप्पो आ गया और वो राइनो को परिशान करने लगा लेकिन हिप्पो गलत फैमी में था वह उन्हें घास चरने माला गाय पैसा समझ पैटा और सोचा कि ये कुछ नहीं करेंगे लेकिन हिप्पो के ज़्यादा करने पे राइनो ने हमला कर दिया उसने इदना मारा कि वह वहाँ से भाग गया इस वाके से हिप्पो को समझ में आ गया होगा कि राइनो से पंगा नहीं लिया जाता जिराफ परसे सेर जिराफ दुनिया का सबसे लंबा और शान जानवर है जो किसी पे भी आसान इसे हमला नहीं करते लेकिन जब बात अपने बचाव की हो तो वे अपने पैरों से बड़े बड़े जानवर को भी धूल चटा देते हैं इसे लिए शेर भी इनसे पंगा नहीं लेते हैं लेकिन दोस्तो शेर भी अपना शिकार पकड़ने के लिए गरदन पर हमला करता है जिराफ के इतनी लंबी गरदन है कि शेर वहां तक पहुँची नहीं पाते इन फिर भी अगर शेर को लात खानी होती है तो वह हमला करते हैं और आप देख सकते हैं दोस्तो कैसे शेर को लात उसे धूल चटा दी जिराफ में तो दोस्तो इसका सेकेंड बार्ट भी देखने के लिए हमारे चैनल सब्स्राइब कर लें वीडियो को लाइक करना ना भूलें